नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का विन आईएस के इस ओनलाइन प्रेटफॉर्म पर जैसा कि दोस्तों आप सभी को मालूम है कि हमारी चर्चा भारत के संबैदानिक विवस्था को लेकर चल रहे थी और हमने विविन पहलों पर अपनी चर्चा को कम्रीट भी कर लिय था हमने देख लिया था इसके पहले कि सम्विधान सभा के संबंध में इसके पहले कौन-कौन से प्रश्ण विविन परिक्षाओं में पूछे गए हैं और आने वाले समय में और कौन से प्रश्ण पूछे जा सकते हैं उन समस्त बिंदों पर हमने चर्चा कंप्लीट कर लि जो हमारा स्लेवस में लिखा हुआ एक पॉइंट है उसके बारे में चर्चा करेंगे तो राष्ट पति के सब्मंद में बिविन परिक्षाओं में कैसे प्रश्ण पूछे गए हैं आने वाले समय में कैसे प्रश्ण पूछे जा सकते हैं उन समस्त पहलों पर हमारी चर्चा सब्सक्राइए आज चलने वाली है तो छले स्वपनी चर्चा को सुरू करते हैं लेकिन उसके पहले आप सभी 1967 में हुआ था इसके ये जो बाद आया था वो तब आया था जब सुप्रीम कोट में आचिका दर्ज की गई कि अनुच्छे 13 जो मौलिक अदिकारों के संबन्द में कुछ प्राभधान करता है तो उसके तहट अगर कोई संसोधन संसत करती है तो कोई या बिध या कानून कहला आईए कि नहीं इस पर सुनवाई करने के दोरान सुप्रीम कोट ने यह नेने दिया कि अनुच्छे 368 के तहट या दिमौलिक अधिकारों में संसोधन करना है तो उस शेट क्या चाहिए आपको एक संबिधान सभा चाहिए पुना संबिधान सभा को बैठाना पड़ेगा अर्थात सुप्रीम कोट ने यह नेने दिया कि अनुच्छे 368 का प्रयोग करके संसद मौलिक अधिकारों पर संसोधन नहीं कर सकती है अब देखिए मैंने बात की थी आपको संक्री प्रशाद बाद की संक्री प्रशाद बाद में क्या कहा था कि संसद को यह सकती ब्याप्त है कि वो संभिधान के किसी भी बिंदू पर संसोधन कर सकती है लेकिन 1967 के अपने गोलकनाथ वाद में ये क्या कहते हैं अपने ही नीने को बदल देता है अब ये क्या बोल रहा है कि संसत कोई है सक्ति नहीं प्राप्त है कि वो मौली का दिकारों के विसाय में संसोधन कर दे अगर इसंसोधन वो करना चाहती है तो उसके लिए एक पुना सम्मिधान सभा आयोजित की जाएगी तो ये बात होगे किसकी हमारे आज के सिग्मेंट की गोलकनाथ वाद की चलिए आप प्रशनों पे आते हैं और हमारी प्रशनों की चर्चा कहां से होगी तो जैसा कि हमारा सिलेबस में एक टोपिक है राष्ठपती हमने संगी कारपालिकna की बात कंप्लीट कर ली थी आज हमारी चर्चा होगी राष्ठपती के बारे में और राष्ठपती के सम्मंध में जो भी प्रशन पूछे जा सकते हैं उसका क्या करतब्य होता है, उसका क्या दायत तो होता है, उसकी नियुक्ति कैसे होती है, उसके संबंद में कौन-कौन सी योगताएं होनी चाहिए, निहरताएं होनी चाहिए, उसका निर्बाचक मंडल किस प्रकार से काम करता है, उसका चुनाओ की प्रकिया कैसे होती है, बिंदो पर भी हमारी चर्चा चलेगी तो चलिए अपने प्रस्णों पे आते हैं हमारा पहला प्रस्ण है कि भारत के पूर्व राष्ट पतियों में निमलिखित में कौन बिहार का राजजपाल रह चुका था हमारे उप्सन है चलिए जल्दी से अपना जवाब दे दीचिए इसका सही जवाब हो जाएगा आपका उप्सन C जाकिर हुषैन की अगर बात की जाये तो यह हमारे जो तेलंगाना राज्ज है बरतमान में तेलंगाना है पहले आंधर प्रदेश हुआ करता था उससे इनका संबंध माना जाता है तो कहां से संबंध माना जाता है तिलंगाना तिलंगना तिलंगना से इनका संबंध माना जाता है उनका जन्म स्थान तिलंगना था और अगर बात कीजा है ने उपरास्ट पद भी थे, उपरास्ट पद थे, उसक अहिक तरीक त्या हुआ है, तो इनकी रास्ट पद के दौरान पद रहते मृत्त हुइ थे, ने के कुछ खास बात에 होगी, और एक प्रस्ण तो यह मिल गया, कि यह कहां के राजपाल थे, बिहार के राज़पाल भी रह चुके थे अगले प्रस्ट पे आते हैं हमारे अगला प्रस्ट निम्लिकित में से कौन से राष्ट पती सर्वोच नियाले में उपस्तित हुए थे जब सर्वोच नियाले राष्ट पती के निर्वाचन विवाद की सुनवाई कर रहा था हमारे ऑप्से तो बहुत ही इंपॉर्डन सवाल है क्योंकि एक समय आता है 1974 के टाइम का एक समय होता है उस टाइम पर गटना होती है कि 1974 की नहीं उसके पहले गटना है 69 के गटना है तो द्यान सुनःबा उस टाइम पे यह होता है कि एक चुना होता है और उसी विवस्था के लिए दो उमीदवार वेकति हार जाते हैं वो चले जाते हैं आप पर सुप्रीम कोड़ में सुने जाएंगे अब यहीं चल रही तो एक हमारे राश्टपत से उस टाइम पे जो समय उपस्ते थे अब आप इस आधार पे लगा सकते हैं कि वो कौन होगा तो हमारे option जैसा के eliminate कर दिया मैंने बताई दिया तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option B आप जी वीवी गिरी हमारे चौथे नंबर के राश्टपत से फौर्ट प्रम तर्मथाइन और इन्हीं के दोरान ऐसी घंडना हुई थी और इनके विपक्ष में लड़ा Whoo नीolt रेड़ी नेलम संजीवा रेड़ी इनके विपक्ष में लड़ रहे थे और वोटिय गड़ना दो भार की गई सुपरीम कोट उसके सुनभाई होती है सुपरीम कोट यहार नीड़ है कि जो छुनाव था पूरी तरह से वैद था तो यह बात होगी इस प्रश्णों को लेके अगले प्रश्ण पे आते हैं अदेके इन में जो अन्य नाम लेके हैं उनके बारे में थोड़ा सो जान लिजे जैसे फकरुद्धिन अली आली हमेद की बारे में बात करें तो वे अध्या देश सम्मंदी गद्विदियों के लिए आपशने एड़वड इस्टोन द्वारा उप्सवनभी ली कर्व स led कर वजीर और ऑपशन सी तरुण द्थ द्वारा या आपशन डी हमेद मुट्इन Naruto है का उसान साभाल है इसको साईजवाब हो जाएगा एडबिन लूट्यं स्ट यस एक प्रेीस इंजीनियर था British Engineer Designer जिस ने सबसे पहले आपके राश्चपती भवन को डिजाइन किया और अगर और खास बात की जाए Edwin Lutians के इस राश्चपती भवन को तो राश्चपती भवन को पहले बाएस राए बाएस राए भवन के नाम से जाना जाता था कि वाईस्राय भवन के नाम से जाना जाता इस भवन पे सबसे पहले कौन भारती आए थे तो'C राज गुपाराचारी सी राज गुपाला गुपाला चारी पहले भारती थे जो इस पर निबास किये थे उसके बाद राजन प्रषाठ जब इसमें निबास करने लगते हैं तो तो Titans बत किया कोва आपका राजपत है कि सैंग कर दो श्थान रखते ली कव आपके आप जहनं में होगा तो चंडिग्यर को बिश्थित रूप से बनाने का रिक एक सांगन का ने कह depende अगला प्रश्ण है श्रीमती प्रतिभा पार्टिल का भारती गर्तन्त के राष्टपती के रूम में क्रम क्या है हमारे उप्षन है उप्षन ये 10 मा उप्षन भी 11 मा उप्षन C 12 माई उप्षन D 13 मा तो इसको ऐसे ध्यान से समझे अभी जो बरतमान में चल रहा है राष्टपती के करम में वो है 15 माई जो हमारी बरतमान में द्रौपदी मुर्मू है वो हमारे 15 माई करमे की क्या है राष्टपती हमको पता है कि जो प्रतिभा देवी सिंग पार्टिल का कारिकाल था वो 2007 से 12 के बीच में था 2007 से 12 की बाज में अगर इसको माइनस कर दिया जाए 15 वाले भाग से करम से माइनस कर दिया जाए तो 14 नमबर पे कौन थे रामनाथ कोविन 14 नमबर में कौन थे 14 थे रामनाथ कोविन फिर अगर 13 की बात की जाए तो तेरवे में इसके पहले कौन थे? मुखरजी तो अब होब इसी बात है बारवे में कौन हो जाएंगी? प्रतिवा? पाठिल प्रतिवा? पाठिल, बारवे नंबर की तो इसका सही जबाप क्या हो जाएगा? बार्मा अब यह प्रश्ण इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है क्योंकि आपको पता है कि मद्ध जो भारत है भारत की पहली राष्टपति महीला कौन चुनी गई आपकी प्रधिवादेविज सिंपाटिल और बरतमान में भी कौन है महीला ही है तो एक प्रश्ण बहुत इंप प्रश्ण सीटों का अरच्छन दिया जाएगा लोग सबाव इधान समय में उसमें नए अनुच्छत जोंडेगे तीन सो ए तीन सो तीस ए तीन सो बतीस ए ती कुछ बात इस समय बहुत चर्चा में रहती है इसलिए प्रश्ण डाला गया है यह चीज आपको ध्यान में रख इनका द्रौपदी मुर्मूज जिसमें चुन के आई थी अभी तो वह जो चुनाओ थो वह सोलवे क्रम के राश्टपति के लिए था क्रम के दौर पे सोलवे था लेकिन बेक्ति के तौर पे कैसे था पंद्रहमे तौर पे क्यों अब देखिए इसमें ऐसा अंदाद लगाई है कि जैसे राजयन प्रशाद दो बार चुनके आ गए तो उनके दो कारेकाल में उनका ही नाम आ गया बाकी जो नाम आए वह आपके कैसे थे एक टर्मेसिग संबन्दित थे इसलिए सोलवे राश्च पति के लिए चुनाओ वह थे लेकिन हमारी बरतमान में राश्च पति वो पंद्रहमे करम की है तो यहां पर पूछा जा रहा है कि भारत के सोलवे राश्च पति चुनाओ के लिए सैयूक्त प्रगत सील गटबंधन जिसको यूपी है बरतमान में इसको इंडी गटबंधन या इंडिया गटबंधन बोला जाता है इंडी गटबंधन ये बिपक्च के द्वारा इनके बिपक्च के द्वारा इनको इंडी बोला जाता है लेकिन बास्तविक्ता में अगर इन से पूछा जाए तो इ अलग भी हो गई लेकिन जब यह बना हुआ था यह जो गड़बंदन बना था उसमें 26 दल सामिल थे लेकिन अभी चौधरी चरण सिंग की जो पार्टी थी उनके बेटे थे जैन चौधरी जो उनकी पार्टी है वो अलग हो गई थी इससे ऐसे कुछ कई सारी पार्टी या क्य सब्सक्राइब हो जाएगा ऑप्सें यस्वंध सिनहा जब आपके यूपीय की सरकारती उस्टाइम पीये कैबिनेट वित्न मंत्री को यह सुसोबित कर चुके हैं और यह राज्य सभा की सदस्ता लोग सदस्ता के भी इनके अंदरगत आतीज सतुरहन सिनहा की बात करें तो जो ट्रिंद मूल कॉंग्रेस है उसके सदस्य है कहां से आपके बिहार बंगाल से द्रौपदी मुरमु तु पताइए इसके पहले द्रौपदी मुरमु जारकंड की राजपाल थी वर्तमार में हमारे फंद्रामय करम की राश्टपती हैं गड़ बंदन से माना गया था संक दर्सन को इंडियन फिलोसोफी को बहुत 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 तरीके से बताया है और इन्होंने अपने जो 9 वेधानती, ये 9 वेधानती कहराते हैं जो पूर्भा और पश्यम का जो दर्सन है पश्यम का दर्सन को एक रूप करने का प्रयास किया इननी के सिध्धानतों को भी आगे चलके, जो इंडियन फूलेश्ओं ही है जो वेदान्त दर्शन है उसको क्या मिली थी गत मिली थी वेदान्त दर्शन को विशिष्ट पहचान और अपने सिख्षा में योगदान देने के कारण सिख्षा छेत्र में योगदान देने के कारण इनके जन्म दिवस पर राश्ट्री सिख्षक दिवस दिवस मनाया जाता है राश्ट्री सिख्षक दिवस किसके जन्म दिवस मनाया जाता है डॉक्टर राधा कृष्ण अन्गे दार्सनिक राजा भी थे दार्सनिक सासा के रूप में जाने जाते हैं और जब भारत आजाद हुआ था उस ताइम पर ये USISR के राजदूद भी थे जैसे कुछ खास बात है जैसे और अगर खास बात की बात गए तो बनारा सिंदू भी शिविद्याला की चांसलर रहे थे उ जल्दी इसका जबाब दे दीजे जल्दी बताईए कमेंट करिए कि इसका सभी दाब हो जाएगा हमारा आपसInt irgendwo कि प्र आफ डम टाझे परोफ ट्रम है इनका फॉर्ध ट्रम के यह हमारे क्या थे राष्टवति 1969 से 74 तक और अगर बात किया जाए तो ये दो बार ट्रेड यूनियन के ट्रेड यूनियन कॉंग्रेस था इंडियन ट्रेड यूनियन कॉंग्रेस उसकी दो बार अध्यक्चता की थी अध्यक्चता की थी फिर इसके उपरांद चुनकिया थे फकरुदीन अली हमत फिर एंसन जीवा रेड़ी चुनकियाते हैं एंसन जीवा रेड़ी संविधान सवा की सदस्त भी थे और आपके अंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री भी थे जाकिर हुसैन के बारे में हमारी सर्चा कुछ देर पहले भी होई चुकी है के अनाराएण आपकी दच्छन भारत से समंद रखने वाले राष्ट्पती थे अगले प्रश्ण पर आते हैं हमारा अगला प्रश्ण है भारत के किस राष्ट पती को मिसाइल मैन की संग्या दी जाती है हमारे ओप्षन है डॉक्टर राधा कृष्णन बी डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम डॉक्टर सी संकर दयाल सर्माय और डी उप्युक्त में से को पोखरण परवार परिच्छन में इन्होंने अपना महत्पूर्ण योगदान दिया था इन्हें अगनी मिसाइल के निर्मार में महत्पूर्ण योगदान दिया था इसलिए इनको missile man of India का जाता है ये प्रश्ण बहुत important हो जाता है क्योंकि अभी हाली में अगनी 5 का परिच्छन किया हमने अगनी 5 एक ऐसा मिसाइल है जो सता से सता हमें वार करने वाला मिसाइल है और इंटर कंटिनेंटल मतलब अंतर माहदीपी अंतर महादूपी ये प्रकार का मिसाइल है कि प्रकार का मिसाइल है चर्चा में रहा है कभी अभी कुछ दिनों पहले ही तो यह् amainosailman की संजय दियाती है कि इनको भारत रतन भी प्रदान किया चुका है और इनकी कुछ प्रमुख पुस्तके हैं जैसे विंग सॉप फायर और जो हमारा यह है आपका एक और बहुत उनकी प्रसिद्ध पुस्टक है अभी मेरे को नाम याद ने इग्नाइंट इग्नाइट माइंड ह और एक और है एक बड़ा अच्छा प्लानिंग के उपर बेस्ट है जो अर्बन एरिया में प्लानिंग है उसको बढ़ावा देने के लिए एक इनका प्लान है तो उसकी भी एक किताब है अभी धियान नहीं आ रहा है मेरे को तो यह बात होगी किसकी प्रस्टक्रांग जस्टिस M हिदायत उल्ला जस्टिस C जस्टिस P एन भगवती ये D जस्टिस B के मुखर जी तो देंके समय उस समय की बात है जब जाकिर उसेन अपने पद पर कारेरत थे और पद पर रहते ही उनकी क्या हो जाती है मृत्य हो जाती है और जब मृत्य हो जाती है तो एक व्यक में 11 क्रम के CGI बनते हैं भारत के तो बनते हैं तो कौन थे जस्टिस M हिदाय तुल्ला हमारा ऑप्सन B नमसाही उत्तर होगा इनका जन्मिस्थान के अगर बात करें तो जन्मिस्थान इनका यूपी है फिर उनने अपनी सेवा कहां पर दी मद्द प्रदेश हाई कोर्ट में परनी सुप्रीम कोड़ में चुनियकर चले जाते हैं वहाँ।іч में ऌह चीप रहते हैं उसकी दौरान नेनेओं के लिए जो मंत्री परस्त के नेनेओं के लिए बहुत ज़्यादा माने जाते हैं और जब हमारे यहां पर आपात का लगा था राष्टी आपात का समय लगा था यही क्या थे हमारे राष्ट पत्ते इसका सही जबाप क्या हो जाएगा एक हो जाएगा आपका दो एक संबन दो से फिर एंस अंजीबा रेड़ी के बात किया जा तो इसके बाद चुनके आते हैं फकृद्दिन अलिया हमत के बाद तो 77 से कब हो जाएगा 82 डॉक्टर जाकर हुजयन आपके 67 से 69 सिर्फ दो वर्शों के लिए चुने जाते हैं वेवी गिरी 69 से 74 तक चौथ करम के राष्टपती होते हैं यहां पर लिखा है यह हमारे फोर्थ करम के हैं आपके थार्ड करम के हैं फकृदिन अलिया हमत फिफ्थ करम के हैं और यह शिक क्या हो जाएगा दो तो आपके बी और सी से मैच कर रहें भी का 3 हो जाएगा तो यह दो नों मैच कर रहें मतलब इनमेक्ट से कोई सहक होगा कि डॉक्तर जाकिर होजान आपके डॉक्तर जाकिर हुसायन का संबन्द कबसे एक 6767 थो यह जाएगा तो हमारा option C जो है यहाँ पर स पूछ लिया जाता है ऐसे option दे देते हैं तो इसको माना जाता है कि एक बगर बन जाता है तो पूरा उत्तर बन जाता है ठीक है चीजे आपको थोड़ी बहुत आनी चाहिए अगले प्रश्ण है निमने के से निमने में से कौन राष्टपति होने से पूर भारत के उपराष्टपति पद पर आसी नहीं रहा है हमारे option है option A डॉक्टर S राधा कृष्णन, option B डॉक्टर जाकिर हुजन, option C नीलम संजिबर यो option D और वेंकट रमड इसके सजबाब हो जाएगा नियलम संजिबा रेडि इसके पहले मुख्यमंत्री ते कहा के आंध्र प्रदेस के फिर आंद्रप्रदेस के मुख्मंत्री के अलावा ये कई राज्यों के राज्यपाल भी थे साथ ये सम्विधान सवा के सदस्य भी थे लेकिन इन्हों ने उपराश्टपति के पद पर अपना पद नहीं ग्रेंड किया था और आपको बता दे कि नीलम संजीब रेड़ी लोग सवा अध्यक्ष भी थे तीक कुछ बात हो गई एस रादा किश्ण के बारे में आपको मानुम है कि पहले उपराश्टपते डाक्टर और जाकर उसें दूसरे उपराश्टपते और आर बेंकर प्रशन एक प्रशन रिपीट है अप्सन थोड़ा सा परिबरतित हो गया है लेकिन प्रशन रिपीट है जिसका सही जबाब क्या हो जाएगा ऑप्सन ए नीलम संजीब रेड़ी अगला प्रशन है निमली कित में से कौन से भारती राष्टपति लोग सवाग के अध्यक्ष भी रहे हैं हमारे उप्सन है उप्सने फकृतून अली एहमंद ऑप्सन बी डॉक्टर संकर ब्याल सर्मा और सी नीलम संजीब रेड़ी यह उप्सन डी दॉक्र राजन प्रशाद तो इसका सही जबाब हो जाएगा और नीलम संजीब रेड़ी अगर लोक्सवा अध्यक्ष की बात किया जाए तो लोकसवा अध्यक्ष का जो पद होता है बहुत important पद होता है और लोकसवा की समस्त कारवाईयों को संचाइद करने के लिए इस पद की अलागी महत्तपूर्ण इस्थान रखता है अब देखिए लोकसवा अध्यक्ष में पहले जो अध्यक्ष बने थे पहले अध्यक्ष वो थे जीवी माव लंकर अब बरतमान में है कौन बरतमान में जो सत्रामी विधान सबाचल रही है उसमें कौन है आपके ओम विर्ला तो यह कुछ फैक्ट है इसके सम्मंद में अपके लोकसवा अध्यक्ष अगहा की जाए तो पंद्रामी जो लोकसवा ती पंद्रामी लोकसवा उस पे मीरा कुमारी मीरा कुमारे क्या बनी थी लोकसभा अध्यक्ष पहली महिला बनी थी अगले प्रश्ण पर आते हैं हमारे अगला प्रश्ण है स्वतंद भारत के प्रथम राष्टपति कहां से थे सब्सक्राइब हो जाएगा और आपके जो सम्विधान सभा थी सम्विधान सभा की बैठक की अधिचता कौन कर रहे ते इस थाही अधिचता राजन प्रशाद के द्वारा ही की जा रही थी आप महा प्रयाण घाट इनके जो समाध हिस्थली है समाध हिस्थल राजन प्रशाद का राजन प्रशाद का उसे महा प्रयाण घाट कहा जाता है महा प्रयाण घाट का समंध किस्थली है आपके राजन प्रशाद है तो प्रश्ण इस प्रकार से भी पूछ ले तो आपको इस शीच का ध्यान रखना है अगले प्रश्ण पर आते हैं हमारे अगला प्रश्ण है भारत के चौथे राष्टपती कौन थे हमारे ऑप्शन है श्री वीवी गिरी डॉक्टर एस राधा कृष्ण डॉक्टर जाकर हुसेन या डॉक्टर फकृद्दीन अली एहमद तो कई वार इसकी चल्चा मैंने अभी कर दी थी तो वीवी गिरी इसका सही जबाब होगा फोर्थ क्रम के कौन थे वीवी गिरी फोर्थ थे फिर डॉक्टर एस राधा कृष्ण आपके फस्ट थे दुती थे सौरी दुती डॉक्टर जाकर हुसेन तृती क्रम के और फकृद्दीन अली एहमद आपके पांचमे क्रम के पांचमे क्रम के राश्ट्पति थे अगला है सर्वसम्मत से निर्वाचित भारत के सब्सक्राइब से निर्विरोध रूप से कौन से जो राश्ट्पत से वह चुने गए थे जिसका सही जवाब हो जाएगा और सी एन संजीवा रेड़ी एन संजीवा रेड़ी ऐसे विक्तित तो है जिनका चयान पहली बार तो इनके चुनाओं के संबंद में दुबारा होते हैं जब दूसरी बार लड़ते हैं तो यह निर्विरोध रूप से चुन लिए जाते हैं यह खास बात हो गई किसके बारे में एंस अंजीवा रड़ी की बारे में और उसको पसंद भी बहुत है बिविन परिश्वा में इनके इनको बहुत ज़्यदा पूछा जाता है पाँ ड için जीवा रड़ी को अगली प्रशम में आते हैं अगला प्रश्म है निमलीम्लिक मेंसे làm उविखेंसे किसी भौव्गोलिक छेत्र को अनसूचित गोजित करने का संवेधानिक अधिकार किसको है हमारे एक्षिन है बोचने राजपाल को लग मुख्फिमंत्रि को यह वी सोनम बांग में फोंब यह कै रहे हैं जिसके मादम से चाल रहे हैं कि लग्दाक को अलंए के प्रक्रिया होती है मतलब मतलब कि विशेश राज्यों को क्या कर दिया जाए तो इसे सामिल करने लिए विशेज प्रक्रिया होता यह है कि सिपारिस कर दे कि यहां पर प्रशासन को चंचालित करने के लिए लोग ज्यादा निबास कर रहे हैं तो उनके लिए विवस्था अपना दिये जाए तो राश्च्पत्य करेगा थोड़ी से सलाह लेकर राजपाल से कि यहां ठीक है आप अपनी सलाह बता दीजे फिर राश्ट पती इस चीज़ को क्या कर देगा अनसुचि छेद्र घोसित कर देगा तो ऐसे अभी बर्तमान में जो 80 mm है 80 mm रिस्टेट है असम त्रिपुरा मेगाले मिजोरम ऐसे राज्यों को क्या दिया गया है विसे संबैदानी का दिकार प् प्यार करता है हमारे आप सने आप सने स्वैम राश्ट पती बी लोक सभाध्यक्ष आप्सन सी राज्य सभा के सभापति एंव संडी केंद्री मंत्री मंदल है कि हमारे संबिधान के अनुच्छे तिरवन में क्या लिखा हुआ है कि भारत के एक राश्ट पती होगा और अधिनस्त अधिकारियों के माध्यम से करेगा अभी अधिनस्त अधिकारी इसके मुख्रूप से कौन होंगे वो होंगे मंत्री परिसद मंत्री परिसद अब बताईए संसद में राश्ट पती अपना अभिवासन देने के लिए चाता है अभिवासन में वो बोलता है आपने सुना भी होगा कई बार कि जब बजट सत्र का पहला सत्र आयोजुत होता है उसमें राश्ट पती देता है अपना अभिवासन या नई लोग सबाजब चुनके आती है तो उसमें भी राश्टपती अपना प्रस्तुत करता है, उसमें कहता है, मेरी सरकार ने यह किया, मेरी सरकार ऐसा कर दिया, यह प्राप्त कर लिया, यह टारगेट था, मेरी सरकार ऐसा करेगी, यह वैसा प्रकार करेगी, इस प्रकार का इसका लग्ष है, मेरी सरकार, मेरी सरक कि लिग्धार हो तो मेरी सरकार मेरी सरकार क्या राश्टपति करेंगा नहीं उसको कोई कि लिख दिया मंद्री मंड्लता ज Sehr as जो एक णुषेद इसक सिस्में प्राब्धान करता है अभी वा सरगा और सचे तकार का और स स्चेवर ये फ्राब्धान मिलता एक इसके के द्वारा तेयार किया जाएगा तो यह केंदरी मंत्री मंदल के सुझाओ पर तेयार किया जाएगा अगले प्रश्ण में आते हैं हमारा अगला प्रश्ण है भारत के प्रथम राष्ट पति राजन प्रशाद किस राज्य से थे तो यह हमारी चार्चा थोड़ी पहले भी हो प्राप्त हैं, हमारे option है, option A, बास्तिविक और लोगप्री, option 2, आप्चारिक और विदिक, 3, राजनेतिक और नाम मात्र, या 4, संबैधानिक और नाम मात्र, नीचे दिये गए कूटों से सही उत्तर का, चैन कीजिए, हमारे option है, option A, option B, 2, 3, option C, 1, 4, option D, 2, 4, तो देखे, क्या हमारे हम, राज़्पत को बास्तिविक सकती है, प्राप्त है क्या, डिफेक्टो प्राप्त है क्या, नहीं, हमारे राज़्पत को क्या प्राप्त है, D, Jury, मतलब नाम मात्र की सकती, प्राप्त है, तो यह बालब कथन क्या हो तो इसके संब्धन में जितने भी ऑप्सन हो गलत हो जाएंगे एक तो नहीं होगा और आपको बता रहा हूं फिर दूसरी बात कहा है अपचारी कोना चाहिए और विदिक इसके संबीधान में इसका जिक्र मिलता है कि नहीं संबीधान में कि राष्ट्पत कैसे काम करेगा किस राष्ट्पती अनुपस्तित होता है या उपर राष्ट्पती अनुपस्तित होता है तो उसके स्थान पे सुप्रीम कोड का जो बरिष्थम न्यादिस होगा उसके पद पर आसीन होंगे तो यह विदिक भी होता है और आपचारिक भी है आपचारिक मितलब क्या कि संसद का क्या है भाग है आपचारिक मतलब क्या है संसत का भाग है तो मतलब नाम मत राश्टापती किसी दल का समर्थन करता है क्या नहीं राश्टपती निस्वार दवावसर से यह आसा कि जाती है, वो निस्वारत दवावसर अपने देश की से़ा के लिए कारि करें. तो राजन्य नहीं है. राजन्य नन்हें हैं होगे क्या है, संबयधानिक हैं. तो तीन भी गलत हो जाएगा. जो या एक तीन जब गलत हो गए, option 2 और 4 ये सही उत्तर हो जाएगा ये थोड़ा सा हमको elimination method इस प्रकार से खास करके जो भी UPSC का exam देते हैं और प्रशन नहीं बन रहा होता है वहाँ पर इस method का प्रयोग किया जा सकता है अगले प्रशन पर है आते हैं हमारा अगले प्रशन है भारती संविधान के अनुसार भारत के राष्टवति का यह कर्तब दे है कि वे निमलिखित में से किसको या किन को संसत के पटल पर रखवाए संग या वित्य आयोग के सिफारिशों को लोक लेखा समित के प्रतिवेदन को नियंतरक महाले का परिफेच चक के प्रतिवेदन को या फोर राष्टी अनुसुची जात या आयोग के प्रतिवेदन को निमलिखित कूटों के आधार पर सही उत्तर को चुनिए हमारे ओप्सन है केवल एक, केवल दो और चार C, एक, दो, तीन और चार यह डी, एक, एक, टीन और चार यहाँ पर है एक, टीन और चार कनफीज मत हो गدم, यहाँ पर यह चीज आ गई है तो दिख नहीं रहा होगा तो एक और तीन और चार लिखा हुआ है तो देखे, सिंपल सी वाद है कि बित्य आयोग के गठन का प्राब्धान कौन करता है? आपकी राश्पति के द्वारा किया जाता है, हर पांच बरस के लिए किया जाता है और वो अपने रिपोर्ट किसको सौपती है? राश्पति को सौपती है तो जब राश्पति के पास जब रिपोर्ट सौपी जाएगे तो वो संसत के पटल पर उस चीज को रखवाएगा तो यह बिल्कुल सही जवाब है मतलब कि संग बित्य आयोग के सिफारिशों को संसत के पटल पर रखवाएगा क्या बाद आपको यह थोड़ा संग में आ रही है नई क्योंकि लोग लेखा समिथ क्या डारेक्ट काम करती है नई, वो एक सदन के अंदर काम कर रही होते है, वो कैसे काम करेगी तो जो नियंत्रक पर एक लोक लेखा परिच्छ में करवाएगा तो जब इस संसद में उस रिपोर्ट की चर्चा हो रही होगी तो लोक्स लेखा समीद उसकी जांच करेगा तेहां पर वो प्रतिवेधन राश्वत को देगी क्या नहीं वो संसद को देगी तिये वाला कथन क्या हो जाएगा दो नंब्र का गरत हो जाएगा फ स्थन क्या हो जाएगा सही हो जाएगा तो हमारा इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। प्रयोग करने option D संभिधान संसोधन विध्यक पर जिसका सही जवाब हो जाएगा option B वित्ति विध्यक जो होते हैं उसमें धन विध्यक की बात होती है ठीक है अब ये विध्यक क्या होते है राश्वत के पास पूर्व अनुमत से प्रस्तुत किये जाते हैं तो इस विध्यक पर उसको किसी प्रकार के क्या नहीं है विशेच सा अधिकार प्राप्द नहीं है तो option B इसका सही जवाब हो जाएगा अगले प्रस्ट पर आते हैं हमारा अगला प्रस्ट है भारत के राश्ट पत की सक्ति नहीं है हमारे option है अध्या देशों का प्रापधान B उच्छतम न इसका सही जवाब हो जाएगा option C हलाकि देखिए किसी विशे में अगर जानकारी प्राप्द करनी होती है तो संसत के पास संदेश भेजता है कौन राश्ट पती कि मुझे इस विशे की जानकारी प्राप्द करनी है लेकिन वह स्वैम नहीं करता है मंत्री परस्ट की सिफार लेकिन अध्यादेश का प्रापधान बिल्कुल है अध्यादेश जारी करेगा 123 का प्रयोग करते अगरते vict अध्यादेश जारी करेगा उस्चेद मियाले से प्रारमंवर्ष स्मभनादी प्रापद्धान कहां पर दिया गया है 143 के तहात चामादान के सक्कू prost Monaten Mad Libran प्राप्त करना ये इत्यादी काम राष्टपती कर लेता है मुखरुप से अगर प्राप्त करना की बात होती तो ज्यादा ऊचित होता इसका सही जबाब क्या हो जाएगा कौन से सब्सक्राइब करें तो बड़ा यासान सा सवाल है इसका सभी जवाब हो जाएगा ऑप्सन बी सर्वोच नियाले की सक्ति प्राप्त है और किसी प्रकार के भी दंडे से पूर्टा छमा कर सकता है सर्वोच नियाले की नयधीज को हटाने के संबन में संसद को यह सक्ति प्राप्त है किसको संसद में अगर दो तीहाई बहुआद् से यहा पराड़ित कर देती है कदाचार आसमर्टता के दौर पर कि अपने पद का दुरूप्यों किया है उस सदौर पर दो तीहाई इसलिए उसमें भाग लेगा अगला प्रश्ण है राष्टपत की छमा आदी की सकती एक है विधाई सकती है न्यायक सकती है कारपाली का सकती है या इन में से कोई नहीं तो छमा किसको दिया जाएगा जो न्याले की निड़ने में फसा हुआ है जिसको मृत दंड दे दिया गय का इस सम्मद्ध होते हैं तो यह सकती कैसी हो जाएगी उसकी न्यायक सक्ती हो जाएगी अगला प्रश्ण है राष्टपत की छमा प्रदान करने की सकत्य में क्या समलित नहीं है नहीं है कि इनकी आधार पर कफ़र मताना था कौई से कफ़र सही है लेकिन हैं पर देखा उल्लेक मिलता है परिहार का भी उल्लेक मिलता है प्राविलंब का भी उल्लेक मिलता है और लगुकरन का भी उल्लेक मिलता है विराम का भी मिलता है निरंतरता और जो रोक सब्द है इसका उल्लेक नहीं मिलता है तो अगर बात की जाए कौन सी बात सही होगी तो यह उपर के ज जाएगा दंड के समय को क्या कर दिया जाएगा कम कर दिया जाएगा लग करन में दंड की प्रकिति को कम कर दिया जाएगा विराम में सजा को थोड़े समय के लिए रोग दिया जाएगा और प्राविलम में किसी विशेष परिस्थितिय में सजा को कम कर दिया जा सकता है जैसे गरभती महिलाएं के सिति आ गई तो प्राविलंबन की सिती आ जाएगी उस समय में उनके जो गरभ बच्चा है जब तक वो वाहन आ जाता। स्वस्तरूप से बड़ा नहीं हो जाता है तब तक उनके सजा को रोग दिया जाता है तो ऐसी प्राविलंबन की स्थिति होती है तो उपर के जो पांच पॉइंट हो वो सही है और जो निरंतर्ता और रोक है ये सही नहीं है अगला प्रशन है सम्मिधान राष्टपति को असधारन प्रश्थितियों में कृत्यों के निर्वाहन है उबंध कर सकता है अब ये कृत्यों के निर्वाहन एक्शयल में यहां पर राज की राज पाल है हमारे उप्सन है अनुचिध 160 में B अनुचिध 162 में C अनुचिध 310 में D अनुचिध 165 में तो देखिए इसका सही जबाब हो जाएगा अनुच्छे दिक 160 में जो यह प्रापधान करता है कुछ बिशेश सिस्थित्यों में राजपाली की सक्तियों को अपने उपर ले लेना या सक्ति इसको प्रापत है राष्ट पति को अगला प्रशन है भारती सम्विधान भारत के राष्ट पति को अधिकार नहीं देता है तो आपको यहाँ पर देखने में क्या समझ में आ राहा है क्या होगा उसका उत्तर option B राज्यों के मुख्यमंत्रे की नियुक्त का किसी भी राज्य के मुख्यमंत्रे के नियुक्त कौन करवाता है वहाँ के राज्य पाल के द्वारा की जाती है ना कि राश्पत की द्वारा लेकिन अगर हम दिल्ली और पुद्शेरी की बात करें दिल्ली क्या हैं ये दोनों क्या हैं संग राज्जी छेत्र है और बाकी तो आपको पता ही है प्रधान मंत्री के न्यूग तो राश्टपत के द्वारा ही की जाती है अच्छा बलो के शरवोच कमांडर होने का चीफ वोब डिफेंस स्टाफ कौन है ये राश्टपती है भरती संग धानों के कौनसा अनुच्छध राश्टपती को उच्तम न्याले से परामर्श करने के सकते प्रदान करता है हमारे ऑप्सन है ऑप्सन A अनुच्छ. इक 1850, ऑप्सन B अनुच्छ. इक charity 42 ये नुच्छ. उप्सन D अनुच्छ. गजद 132 के राशक। करता है फिर अनुच्छे 143 में आपके परामर्ज संबंधी जिक्र मिलता है राष्टपत क्या कल सकता है किसी विशेश मुद्दे पर लोग महत्तु के मुद्दे पर आपके कि राष्टपत से सलाह सुप्रीम कोड से सलाह ले सकता है 143 एक और 143 दो 143 एक के तहट ऐसे सुजहाओ मागे जाएंगे जिस पर आपके संबिधान बनने के उपरांत जो प्रावधान सामिल किये गया है उनके संबंध में कोई सुजहाओ मागे जाते हैं तो राष्ट जो सब्सक्राइब करता है कि वे वह की पर या नहीं नोगा उस पर सुप्रीम ऊपना सुझणाओ देने के लिए बादिकारी होती है लेकिन सुप्रीम कोर्ट जो उसे मानने के लिए अपका राष्ट पादि बादिकारी नहीं अभी हाली में चर्चा में रहा जिए एलेक्ट्रोरल बॉंड है इलेक्ट्रोरल बॉंड या फिर मुक्ष चुनाओ आयुक्त संबंदी चुनाओ आयुक्त की न्युक्त संबंदी सुजहाओ था इसमें सरकार को 143 के तहाती क्या किया गया था अभी सुझाव प्रसुत किये गए थे 143 अनुच्छेत का प्रयोग किया था किसने आपके सुप्रीम कोट ने अगला है भारत के राष्टपत को सक्तियों के बारे में निमलिकित में से कौन एक सही नहीं है हमारे उप्सन है राष्टपत को स्विकार अथवा अस्विकार कर सकता है तो अभी जैसा कि हमारे चर्चा हुई अनुच्छे 243 को लेके कि राष्टपती स्विकार करने के लिए बाधिकारी नहीं होता है उसको स्विकार भी कर सकता है नहीं भी कर सकता है तो इसका सही जबाब चीज है अगले प्रस्ट पर आते हैं हमारा अगला प्रस्ट है निम्लिकित में से किनके न्यूक्त भारत के राश्ट पति द्वारा की जाती है हमारे बित्त आयोक के अध्यक्ष ऑप्शन B नीत आयोक के उपद्यक्ष ऑप्शन C संगराज छेत्रों के मुख्य मंत्री या करते हैं और अभी आपको बताना है कि बरतमान में कि विट्ट आयोक के अध्यक्ष कौन है तो यह कथन क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा और संग राज्य शेत्र के मुख्यमंत्रे की नियुक्त कौन करता है राष्टपादी जैसा कि दिल्ली और पुद्चेर्य में इसका उल्यक मिलता है 249 का का में कि इसके संबन में जो सतरवा संबिधान संस्वादर होता सेवंटियत कंट्टिशेशनल अवेंडमेंट में उसमें यह प्राद्धान किया गया कि उनके मुख्यमंत्रे नियुक्त होंगे वह राष्टपति की द्वारा नियुक्त किये जाएंगे तो एक और तीन सही उत्तर होगा अगले प्रश्ट में आते हैं अगले प्रश्ट है निमलिकित में से राष्ट पति किसकी नियुक्त करता है हमारे ऑप्शन है भारत का महान नियावादी ऑप्शन भी नियत्तर है कि महालेख परिष्छक ऑप्शन सी एक राजजिका राजपाल या ऑप्शन डियू प कि कौन करता है जिसका सही जबाब हो जाएगा उप्रोक्त सभी है अगला प्रशन ने में लिखित में इसे भारत का राश्रपत कि सकी नियूक्त नहीं करता है हमारे option A, उपरास्ट पति, option B, प्रधान मंत्री, option D, राजिपाल, या option C, मुख्य निरवाचन, आयुक्त, तो इसका सही जवाब हो जाएगा, option A, उपरास्ट पति, देखें, उपरास्ट पति, जो पद होता है, उसका चुनाओं होता है, चुनाओं होता है, कैसे, अप्रत्तक शु प्रधान मंत्री के रूप में नियुक्त करता है, राजजपाल की नियुक्त भी राजपत के द्वारा की जाती है, और मुख्य निरवाचन, आयुक्त की नियुक्त, अभी वर्तमान में, तीन सदस्की कमेटी की सिफारिस पर राजपत की द्वारा की जाती है, अगला मंत्री मंदल ने बर्स 2002 में चुनावी सुधारों पर अध्या देश में बिना किसी बदलाव के उसे राष्टपत को आपस वेज़ा तब राष्टपत ने भारती सम्मिधान के कौन से अनुच्छेत के अंतरगत उसे अपनी सहमती प्रुदान की अध्या देश के सम्मंद में प्रावधान करता है और यहां पर अध्या देश को स्विकार करने की बात हो रही है अगर अध्या देश की आगे की बात भी किसके मंद्यम से होगी अनुच्छेत एक्सो तेश किता है अध्या देश के आगे की जो कारवाई होती है वो यह होता है कि जब सदन के सत्र शुरू होगा उसके 42 मतब 6 सप्ता के बाद उसको अनुदन देना आवश्यक होता है अगले प्रश्ण पर आते हैं हमारा अगला प्रश्ण है सम्मिधान के किस अनुच्छेत के अंतरगत भारत के राश्टपति को अध्या देश जारी करने की सक्ति प्रदत है हमारे ऑप्शन है ऑप्शन B 200 123 के बाद अब अगर राज्यों की बात के जाए राज जिपाल कहां से जारी करता है तो राज जिपाल करता है 213 के ताहद करता है कौन राश्टपति अध्यादेश जारी करने के उपरांद या मैक्जिमम छै माह प्लस छै सप्ता तक लागू हो सकता है और अगर इसके बाद संसद इसमें अनमोदन कर देती है उसको स्विकार कर लेती है तो यह आगे लागू रहेगा लेकिन 6 माह और 6 सप्ता देखिए 6 माह क्यों क्यों क्योंकि 2 सत्रों के बीच मैक्जिमम 6 माह का ही क्या हो सकता है गैप हो सकता है इसे जईश्यादा नहीं होगा तो छ cotton प्लस श्ता में त coastal' 22 दिन कि अ अगर इस ऊंष्पने नहीं होता है तो ड्यद्य समाथ हो जाता है और अगर सिंस्त के दवरा अडंव of nacat कर लिया जाता है तो तो कानुन मन जाता है जैसे इससका उद्धरान अगर परश्चित करूं तो आपने सुना होगा अभी आया था महिला मुस्लिम महिला विवा संसोदान अधिनियम 2019 मुस्लिम महिला विवा अधिनियम 2019 इसके सम्मन में सबसे पहले राश्पद ने क्या लाया अध्या देश लाया अधियादेश लागू करने के उपरांद लोकसवा और राजसवा में इसको पारित कर दिया जाता है और इसको त्रिपल तलाग सिस्टम भी बोलते हैं अगर किसी व्यक्ति ने किसी मुस्लिम महिला के लिए तलाग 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 जो प्रणाली होती है तलाग के विद्धत बा से रयोक करते हुए अगले प्रश्न पर आते हैं हमारे अगला प्राश्न संबिधान के अनुसार इन में से राश्टपत की विधाई सक्ती कौन सी नहीं है हमारे ऑप्शन है संसत का सत्र आहूत करना संसत का सत्रावशान करना संसत की बैठक इस्टगित endeavor uh yeah ऐसी और द्या- ये की जाती है किसके माध्यम से, जो सभापति होता है या अध्यक्ष होता है, तो लोक सभा, अध्यक्ष या सभापति, फिर अध्यादेश जारी करना, तो अध्यादेश जारी करना आपको बता ही है, ये राश्पति को एक विशेश सक्ति प्राप्त है, अगले प्रश्न है जब कोई विद्हयक संसद में लाया गया है तो निम लिखित में से किसको उस विद्हयक पर अनुमत रोकने का अधिकार प्राप्त है हमरे option है, option A राष्टपति को, option B प्रधान मंदरी को, option C लोग सभा अध्यक्ष को या option D राज्ज सभा के सभापत के इसका जिक्री मिलता है आपके अनुच्छेद 111 में 111 के अंतरगति यह मिलता है कि जब राष्टपति के समक्ष कोई विद्ययक प्रसुत किया जाएगा तो उसके क्या क्या करतब होंगे यह तो उस पर वह अपनी विचार को पूरता संतुष्टी प्रदान करके लागू करवा सकता है या उसको लोटा सकता है पुनर विचार के लिए या फिर कोई भी उसमें सहमति नहीं देता है और अपने जिम में रख लेता है पॉकेट में रख लेता है यह सब प्राध्धन कहां मिलते हैं अनुछे दिख सो 111 में यह किसको मिलते हैं राष्ट पति को जिसका सही जवाब क्या हो जाएगा ऑप्शने राष्ट पति आगले प्रश्ट पर आते हैं हमारा आगला प्रश्ण है निम लेकित में से कौन सी राष्ट पति की स्वव्य की सत्या हैं हमारे ऑप्शन है मंत्री परिश्ट के नियुक्त करना ऑप्शन भी दूसरे करम का है विधयक को आपतियों को सहीत वापस बेजना तीसरे में विध क्यों की सम्वन में उसे क्या मिलता है इसके लिए उसको क्या करना पड़ेगा मंत्री परिश्ट से सलाह लेनी पड़ेगी तो ये भी क्या हो जाए कथन सोवे की सक्तियों के समझ में गलत हो जाए फिर बिध्ययक को रोक कर रखना बिध्ययक को रोक सकता है कि नहीं कोई बिध्ययक राश्पत के पास आया तो उसरो एक ले उसमें वीटो पापर का इस्तिमाल कर ले चाहे हो आत्यांतिक वीटो या पॉकेट वीटो उसका प्रयोग कर सकता है कि नहीं बिल्कुल कर सकता है तो ये बात क्या हो जाएगी बिल्कुल सही हो जाएगी फिर बिध्ययक को 麼 बो अपत्यों सहित वापस भिजना मतलब निलम्बन-कार बीटो उसमें बिल्गुल किया सकता है। निलम्बन-कार ४ीटो उपर नहीं कर सकता है बलकि प्रधान मंत्री की सलाहा पर करेगा तो ये भी कथन क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा अब लिए कि संसद को संदेज भेजना अब माल लीजे किसी इस्तिती ऐसी है कि संसद में बहुमत किसी बीडलका नहीं है वहां पर उसकी राश्वत की सोभव आपका option है 2, 3 और 6 यह हो जाएगा सही जवाब 2, 3, 6 तो option E जो है इसका सही जवाब option E होगा अगले प्रस्षन पर आते हैं हमारा अगला प्रस्षन है निमली में से किस विसे पर राश्वत के लिए मंत्री परस्षत से सलाह लेना आवश्यक नहीं है हमारे उप्षन है उप्षन है राज़दूतों के नियुक्ति उप्षन भी राज़पाल द्वारा प्रेशित बिद्योक पर सुकृति या उप्षन सी लोक सभाब भंग करना या उप्षन भी संविधान सोधन बिद्योक पर सुकृति देना लुए आदिये राश्दूतों के नीज्क्त के लिए आक ये बांगे मंत्री परिशत को सलाह लेना जरूरूरी होता है किसी की मंत्री परिशती के राश्पती को सलाह लेना ह suggestी होता 믹 प्रिशुक्तव हरा अवता। तो ये भी सही हो जाएगा, फिर लोगसवा का भंग करना, जब लोगसवा की अंतिम बैठक होती है, उसके उपरांद मंतरी परिशद ही क्या करती है, लोगसवा को भंग किया जा सकता है। अगले और आखरी प्रेश्ट पर चलते हैं हमारा राष्ट पति ने जिस एक मात्र मामले में अपने वीटो की सक्ति का प्रयोग किया है वह था हमारे ओप्सन है हिंदू कोड़ विल बिन्योग बिद्धयक और ऑप्सन सी भारती डाग घर संसोधन बिद्धयक और ऑप्सन डी बहुत रूक बहतर रूप से प्रेकत है एक विडुत होता है इंतिय विटों अत्यानितिक विटों को प्रेकत्व राजन प्रशाद द्वारा पिपसु विन्योग बिध्यक द्वारा लेकिन अत्यांतिक बीटो स्वहम से काम नहीं करता है बलकि उसमें मंत्री परशत की सलाहा भी दे दी जाती है तो ये वाला माना नहीं जाता है लेकिन भारती डाग घर संसोधन बिध्यक में पॉकेट किया था ग्यानी जेल सिंग ने ग्यानी जेल सिंग ने पॉकेट बीटो का प्रयोग किया था भारती डाग घर संसोधन बिध्यक के द्वारा तो यही कुछ खास बात थी किसमें आज हमारी जो चर्चा हुई राष्टपत की बारे में अन्य और भी प्रश्ण है कुछ जो र चले दोस्तों मिलते हैं फिर आपसे अगली क्लास पर तब तक हमारे साथ जुड़े रहें नमस्कार